Hello guys, welcome back to another video. तो गाइस थंबनेल देख के तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि ये जो वीडियो है trident के ऊपर ही है। trident के अगर रिटर्न के बारे में बात करें तो लगभग 600 परसेंट के आसपास की ये कंपनी रिटर्न देके जा रही है। डिविडेंड पेइंग कंपनी है तो ऑब्वियसली प्रॉफिटेबल ही होगी। सितंबर क्वार्टरली की रिजल्ट आउट हो चुकी है और सितंबर क्वार्टरली में काफ़ी सही परफॉर्म किया है कंपनी ने। एंड सितंबर क्वार्टरली की जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है उनमें भी अगर देखा जाए तो पब्लिक से ही माल उठाया गया है। FIIs ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज किया है सितंबर की क्वार्टर में, मतलब FIIs ने बाइंग किया है। तो चलिए गाइज, देखो गाइज, कुछ दिन पहले मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बना था नवंबर के महीने में, नवंबर के एकदम फर्स्ट वीक में मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बना दिया था। लेकिन हम लोग का जो टारगेट था वो अभी अचीव होने को आया है, मतलब कुछ ही देर है वो अचीव होने में। हो सकता है कि इस नेक्स्ट वीक के अंदर अंदर हम लोग का जो टारगेट है वो अचीव हो जाए। तो अभी हम लोग करना क्या है, होल्ड करना है या सेल कर देना है टारगेट अचीव हो जाने पे, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। और जो लोग नए एंट्री करने के बारे में सोच रहे हैं उन लोगों को भी बोलेंगे कि कहाँ पे वो फिर से नया एंट्री कर सकते हैं। तो गाइस जो लोग trident की ये वीडियो मेरा पहली बार देख रहा है उन लोगों के लिए मैं फिर से एक बार फटाफट फंडामेंटल एनालिसिस कर दूंगा, क्योंकि क्या बेकार में वो लोग जाके पहले वाला वीडियो ढूंढेंगे। इससे अच्छा तो यही है कि यहाँ पे ही देख ले, उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे कि आज कितने क्वांटिटी में ट्रेडिंग हुआ है। देखो गाइस आज एकदम डायरेक्ट अपर सर्किट में क्लोजिंग नहीं हुआ है। जो लोग trident को फॉलो कर रहे हैं उन लोगों को पता है कि आज एकदम डायरेक्ट अपर सर्किट में क्लोजिंग नहीं हुआ है trident में। आज थोड़ी बहुत ट्रेडिंग हुई है, वही देखेंगे कि कितने क्वांटिटी में ट्रेडिंग हुआ है और कितने डिलीवरी परसेंटेज निकल के आ रही है, कि वॉल्यूम सॉलिड है या खोखला है। उसके बाद हम लोग ये सब swing trading levels and future targets के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखते हैं। तो गाइज यहाँ पे आप लोग देख सकते हो trident कंपनी क्या करती है, अगर डिटेल में जानना है कंपनी के वेबसाइट में जाके देख सकते हो। बाकी अगर देखा जाए तो company bath linen, bed linen ये सब मैन्युफैक्चर करती है। सब कुछ अगर जानना है कंपनी के बारे में वेबसाइट में जाके जान सकते हो। BSE and NSE दोनों में ही लिस्टेड है company. Market cap twenty six thousand six twenty six crore की है। ह्यूज मार्केट कैप निकल के आ रही है। एक साल की अगर रिटर्न के बारे में बात करें, एग्जैक्ट फिगर्स के बारे में बात करें, five seventy three point five four percent के रिटर्न ये कंपनी दे के जा रही है। Dividend yield point six nine percent की, फेस वैल्यू एक रुपये का, R O C ten percent and return on equity ten point five percent. Book value से काफ़ी हाई में कंपनी ट्रेड कर रही है। स्टॉक का पी जो है वो फोर्टी वन पॉइंट टू की है। प्रोज एंड कॉन्स के बारे में बात करें, company has reduced debt, expected to give good quarterly result. ये सितंबर क्वार्टरली के रिजल्ट आउट हो चुकी है, लेकिन इन लोग ये लोग यहाँ पे अपडेट नहीं किया है। अगर डिविडेंड पे आउट के बारे में बात करें, बहुत ही सही forty nine point three two percent की dividend pay out company maintain करती है। कॉन्स में बात करें, कंपनी जो है बुक वैल्यू से काफ़ी हाई में ट्रेड कर रही है। पाँच साल की जो सेल्स ग्रोथ है वो काफ़ी कम निकल के आ रही है, लेकिन ठीक है, एटलीस्ट पॉजिटिव में है। एंड तीन साल की जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो कम होने के पीछे एक भी वजह है, वो है कि कंपनी इससे पहले ट्वेंटी ट्वेंटी वन से पहले काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेट करती थी। इसके लिए ये जो तीन ईयर्स की रिटर्न ऑन इक्विटी है वो काफ़ी कम नज़र आएगा आप लोगों के, क्योंकि इसी ईयर का अगर रिटर्न ऑन इक्विटी देखा जाए तो वो दस परसेंट के आसपास निकल के आ रही है। तो इसके कंपेरिजन में कंसोलिडेट करती थी कंपनी, अभी अच्छा खासा ब्रेकआउट दे रही है कंपनी और बहुत ही सही आप लोगों ने देखा है कि एक साल में लगभग छः सौ परसेंट के आसपास की रिटर्न कंपनी दे के जा रही है। Company might be capitalising the interest cost. उसके साथ साथ क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में बात करें तो गाइज़ यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कंपनी जो है वो प्रॉफिटेबल है एंड सितंबर क्वार्टरली में काफ़ी सही परफॉर्मेंस दिया है और कंपनी की जो रिजल्ट है वो इंप्रूव ही होते जा रही है। 2021 में ये मार्च की है, ये जून की है, ये सितंबर की है, तो इन लोगों का जो ग्राफ है वो लगातार इंक्रीज कर रही है। उसके साथ साथ अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बात करें तो एंटायर 2021 की फाइनेंशियल ईयर से अभी से ही ज़्यादा प्रॉफिट दे रही है और ये एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग प्रॉफिट भी आप लोग बोल सकते हो। सिक्स सिक्सटी एट करोड़ की प्रॉफिट दे रही है। अभी भी और दो क्वार्टर की रिजल्ट आना बाकी है, अभी भी और चार महीना बाकी है 2022 की फाइनेंशियल ईयर खत्म होने में। तो हो सकता है thousand crore plus profit show कर दे by the end of 2022 के फाइनेंशियल ईयर। बैलेंस शीट के बारे में बात करें, कंपनी ने रिजर्व इंक्रीज किया है एंड बोरोइंग्स डिक्रीज किया है, जो कि काफ़ी सही निकल के आ रहा है। उसके साथ साथ अगर कैश फ्लोज के बारे में बात करें, यहाँ पे थोड़ा मतलब यहाँ पे एक डाउन साइड है कंपनी की। देखो हंड्रेड परसेंट परफेक्ट कंपनी नहीं मिलेगी, चाहे वो आप कितने भी बड़ा ब्लू चिप स्टॉक या तो फिर लार्ज कैप कंपनी क्यों ना ढूंढ लो, हंड्रेड परसेंट परफेक्ट कंपनी आप लोग को नहीं मिलेगी। इस दुनिया में कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं है। अगर कंपनी आप लोग को लग रहा है कि हंड्रेड परसेंट परफेक्ट है, देन झोल है। सीरियसली बोल रहा हूँ गाइस, दूर हो जाओ, झोल है। कैश फ्लोज में माइनस टू ट्वेंटी करोड़ की नेगेटिव कैश फ्लो है। उसके साथ साथ अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न, जिसके बारे में मैं आप लोगों को बोल रहा था कि FIIs ने सितंबर के क्वार्टर में बाइंग किया है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। डी आई आई का जो होल्डिंग था वही है, गवर्नमेंट की भी सेम है। अदर्स ने जो है, अदर्स में कौन कौन है देख लेते हैं, ये आप लोग देख सकते हो। Trident limited employees welfare trust ने अपनी होल्डिंग कम किया है। पब्लिक में बात करें तो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सिर्फ एक ही बड़े, ये भी trident की ही मतलब एक शाखा है आप लोग बोल सकते हो। 21.99% की जो है लगभग 20% के आसपास हम अब जैसे छोटे मोटे रिटेलर्स की होल्डिंग निकल के आ रही है। तो चलिए अभी बात करते हैं। देखो गाइस, जो लोग ये पूछ रहे हैं ना कि कंपनी फंडामेंटली कैसे, देखो गाइस आप लोगों को पता चल ही गया कंपनी फंडामेंटली कैसी है। अभी आप लोग पूछ सकते हो कि कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए बेसिकली कैसी है। देखो गाइस, लॉन्ग टर्म हो शॉर्ट टर्म हो, कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग है, मतलब आप लोग long term and short term trade कुछ भी ले सकते हो। स्विंग ट्रेड तो ले ही सकते हो, लेकिन उसके साथ साथ शॉर्ट टर्म ट्रेड भी ले सकते हो एंड जिसको हम लोग मिड टर्म ट्रेड भी बोल सकते हैं। Mid term trade, long term trade, short term trade, मतलब कुछ भी ले सकते हो कंपनी में। तो चलिए अभी डिस्कस करते हैं मेन टॉपिक पे कि आज का जो वॉल्यूम है वो खोखला है कि एकदम सॉलिड वॉल्यूम है, वो देखते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे हम लोग एनएसई के वेबसाइट पे आ चुके हैं, निफ्टी 500 में कंपनी लिस्टेड है और यहाँ से गाइज़ आप लोग साफ साफ देख सकते हो आज आज ही कंपनी ने 52 वीक हाई लगाई है 54.85 की। और आज की अगर ट्रेडेड क्वांटिटी के बारे में बात करें, one crore thirty three lakh ninety nine thousand five eighteen quantity आज ट्रेड हुआ है, जिसका value seven thousand three hundred and five lakh rupees के आसपास निकल के आ रही है। और यहाँ पे आप लोग साफ देख सकते हो यही अपर प्राइस बैंड प्राइस है, मतलब अपर सर्किट में ही क्लोजिंग हुई है आज। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि आज ट्रेडिंग हुई है कंपनी में, ओपनिंग प्राइस से मतलब लो अलग है। उसके साथ साथ अगर डिलीवरी परसेंटेज के बारे में बात करें 69.14% मतलब मेजोरिटी ट्रेड्स डिलीवरी में ही लिया गया था, कुछ ट्रेडिंग इंटरडे में भी हुई थी। पेंडिंग ऑर्डर क्वांटिटी के बारे में बात करें, 12 लाख के आसपास बाइंग ऑर्डर पेंडिंग है 54.85 रुपीज़ के प्राइस पॉइंट पे। तो गाइस अभी डिस्कस करते हैं फ्यूचर का क्या स्विंग ट्रेडिंग लेवल्स निकल के आ रही है, क्योंकि हम लोग का जो टारगेट था, लास्ट टारगेट था, वो अचीव होने को आया है। तो चलिए देखते हैं।
तो गाइस हम लोग एनएससी के डेली चार्ट पे आ चुके हैं। 4.98 परसेंट कंपनी अब थी पचपन पचपन रुपये के आसपास ये कंपनी अभी ट्रेड कर रही है। तो गाइस यहाँ पे आप लोग साफ देख सकते हो कंपनी, ये देखो ये जो दो ब्लू लाइन्स आप लोग को दिख रहा है ये मैंने आज ही ड्रॉ किया है। ये सत्तर एंड अस्सी रुपये के लेवल्स ऑलमोस्ट अप्रॉक्सीमेट आप लोग सत्तर एंड अस्सी रुपये के लेवल पकड़ के चल सकते हो। सिक्सटी पॉइंट एट का जो टारगेट था हम लोगों ने पहले ही दे रखा था। अगर आप लोगों को डाउट है तो trident का पुराना वीडियो देख सकते हो, या तो फिर कोई अगर पुराना व्यूअर है तो उन लोगों को तो पता ही होगा। तो देखो ये जो लेवल है ये ऑलमोस्ट टच होने को है। अभी आप लोग करना क्या है कि अभी भी आप लोग ट्रेड में एंटर कर सकते हो, या तो फिर क्या आप लोग को 60.8 या तो फिर 61 के प्राइस पॉइंट पे सेल करके निकल जाना चाहिए, या तो फिर आप लोगों को सत्तर या अस्सी रुपये के प्राइस पॉइंट के लिए होल्ड करना चाहिए। उससे पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, इसका नाम है आर एस आई, जिसको हम लोग रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स भी बोलते हैं। तो गाइज आर एस आई की चार्ट खुली हुई है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। मैं आप लोग को डिटेल में देखो नीचे वाला पार्ट तो छोड़ दो, ये 75 के लेवल छोड़ दो, यहाँ पे मैं 90 के लेवल आप लोग के सामने स्पष्ट करना चाहूँगा। देखो गाइस अगर करंट प्राइस के बारे में बात, अगर करंट लेवल के बारे में बात करें 85.62 गाइस अगर एक चीज़ आप लोग नोटिस करोगे कंपनी में तो ये जो ओवरवर्ड जोन में तो जाती है कंपनी, अपर सर्किट लगने के बाद ओवरवर्ड जोन में तो जाती है, लेकिन 90 की आरएसआई लेवल कभी भी टच नहीं कर सकती है। हाँ हो सकता है कि इस बार टच कर दे, लेकिन स्टॉक मार्केट में एक बहुत ही पुराना जो है वो कहावत है, हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ। तो उसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो 90 की आरएसआई बहुत मुश्किल से कंपनी टच करेगी, मतलब ना ही समझ लो, ना टच ना करने की चांसेस मैक्सिमम है 90 की आरएसआई। तो क्यों बेकार में फालतू रिस्क लेने का, जब यहाँ पे आप लोग प्रॉफिट बुकिंग करके निकल सकते हो, ठीक है। तो गाइस आप लोग करना कुछ भी नहीं है। देखो अगर आप 60 पॉइंट, ये जो आप लोग को हाई दिख रहा है ऑलमोस्ट, ये जो एक अच्छा खासा लेवल दिख रहा है आप लोग को 87, 88, 87 की जो यहाँ पे आप लोग को लेवल दिख रहा है, अगर 60 आने से पहले ये 87 या तो फिर 80, अभी तो आप लोग देख ही सकते हो, एक सेकंड और एक बार दिखाता हूँ आप लोग को, 85.62 अगर 60 आने से पहले एक दिन में 2.6 ट्रैवल करती है तो हो सकता है 3-4 ट्रेडिंग सेशन में ये 60.8 टच कर दे। अगर मतलब हर दिन अपर सर्किट में क्लोजिंग होती है तो, अगर ट्रेडिंग हुई बीच में या तो फिर कंसोलिडेट करने लग गया, जैसे कि ये ऊपर जा रहा था बीच में कंसोलिडेट करने लग गया, तो इसका कोई गारंटी नहीं लेता हूँ। लेकिन अगर ऐसे अपर सर्किट के बाद अपर सर्किट लगाते हुए कंपनी 60.8 टच कर देती है या तो फिर 60.59 या 58 टच कर देती है और आरएसआई इसकी 87 के आसपास चली आती है, देन गाइस जिस दिन आरएसआई 87 टच करेगा उसके बाद ही आप लोग निकल जाओ। डोंट वेट फॉर 60.8, क्योंकि बीच से कंपनी लौट सकती है। या तो फिर अगर आप लोग वेट करना चाहते हो देन 60.8 मैक्सिमम, क्योंकि ये सबको पता है, देखने से ही पता चल रहा है कि 60.8 से पहले ही ये 87 की आरएसआई टच कर देगी कंपनी। तो 70 एंड 80 के लेवल के लिए रुकना तो बेवकूफ़ी होगा। आप लोग आरएसआई लगा लो अपने चार्ट पे, 60.8 मैक्सिमम टारगेट के लिए आप लोग होल्ड करो। हाँ हो सकता है इसके ऊपर भी चलिए, लेकिन चार्ट देख के मुझे ऐसा नहीं लग रहा है, मैक्स टू मैक्स 90 टच करेगी। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो पहले भी हुई थी, max to max company 90 touch करेगी, इसीलिए मैं थोड़ा बहुत रिस्क ले रहा हूँ कि 60.8 के लिए। अगर अदरवाइज़ अगर वो मतलब 90 अगर नहीं टच करती पहले कभी भी, तो मैं आप लोग को यही बोलता गाइस जहाँ पे 87 टच कर रही है वहीं से एकदम निकल जाओ, जितने भी सारे होल्डिंग्स है वो टोटली बेच दो, टोटली बेच दो। और उसके बाद अभी क्या करना है ये सुन लो। तो आप लोगों को ये आंसर तो मिल गया ना, जिन लोगों के पास होल्डिंग है उन लोगों को क्या करना है, 87 जब टच करती है वहाँ पे बेच के चले जाओ। दो पॉइंट है, 87 टच कर आर एस आई 87 तब सेल कर लो, या तो फिर 60.8 या तो फिर 60.5 से सेल करना चालू कर दो। ये दो सेलिंग के पॉइंट्स हैं, अभी डिस्कस करते हैं। देखो अगर ये चीज़ हो सकती है कि आर एस आई को कूल डाउन हो जाने दो, हो सकता है 60.8 के ऊपर क्रॉस करते हुए यहाँ पे कंसोलिडेट करके, जैसे यहाँ पे ऊपर तो चली गई लेकिन यहाँ पे भी 87 टच कर गई थी कंपनी की आर एस आई, तो इसने कंसोलिडेट करना चालू कर दिया। उसके बाद फिर से ऊपर गया, तो यहाँ पे सेल करके फिर से बाय कर सकते हो ड्यूरिंग बाउंस बैक। और कंपनी जब ऊपर जाती है एक अच्छा खासा बाउंस बैक कंफर्मेशन देती है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दो दिन के अंदर अंदर आप लोगों को कंफर्मेशन मिल ही गया था कि काफ़ी सही वॉल्यूम बिल्डअप है यहाँ पे। और अगर पिछले दो दिन की वॉल्यूम देखा जाए तो काफ़ी कम निकल के आ रही है कंपेयर टू एवरेज वॉल्यूम। जो मेरे रेगुलर व्यूअर्स हैं उन लोगों को पता है ये जो येलो लाइन ड्रॉ किया हुआ है ये ट्वेंटी डे की मूविंग एवरेज है, या तो फिर आप लोग एवरेज वॉल्यूम की लाइन भी आप लोग बोल सकते हो। काफ़ी कम वॉल्यूम आई है पिछले दो दिन, तो हो सकता है कि स्टॉक नीचे गिरना चालू कर दी, या तो फिर देखो बी पॉजिटिव ऊपर जाने के बाद कंसोलिडेट करे, कंसोलिडेट करेगी। और बाई चांस नेगेटिव भी सोच रखो, ये स्टॉक मार्केट है, नेगेटिव भी सोच रखो, अगर बाई चांस नीचे आ जाती है इससे बेटर तो इससे बेटर तो आप लोगों को यही बोलूँगा कि 60.8 के आसपास या तो फिर 87 आर एस I touch करने के बाद एग्जिट करके निकल जाओ स्टॉक से। बाकी आप लोगों के ऊपर है, जो लोग नया देखो जो लोग फ्रेश एंट्री करने के बारे में सोच रहे हैं तो अगर यहाँ पे कंसोलिडेट करती है तो यहाँ पे बाई कर लो, या तो फिर ये सारे के सारे लेवल्स के स्क्रीनशॉट ले लो। और अगर कंपनी जो है यहाँ पे कंसोलिडेट करती है उसके बाद अगर बाउंस बैक देती है तो ये दो टारगेट्स तो है ही आप लोगों के लिए। और अगर यहाँ पे यहाँ से नीचे गिर जाती है तो वेट करो कहाँ से कंपनी बाउंस बैक देती है, ये सपोर्ट से बाउंस बैक देगी या तो फिर यहाँ से स्लिप करके यहाँ से बाउंस बैक देगी। देखो थर्टी एट के लेवल कंपनी नहीं दिखाएगी फिर से, काफ़ी चांसेस कम है कि 2022 से पहले कंपनी जो है वो 38 की लेवल दिखाएगी। इतना बड़ा फॉल आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा I guess company में। बाकी स्टॉक मार्केट है, कुछ भी हो सकता है, जल्दबाजी में कोई भी ट्रेड ले, मत लेना। जब भी ये कंपनी अगर नीचे गिरती है या तो फिर यहाँ पे कंसोलिडेट के बाद बाउंस बैक देती है, देन बाउंस बैक कंफर्मेशन के बाद बाई करो फॉर द अपर टारगेट्स. अगर यहाँ से बाउंस बैक देती है first target sixty point eight, second target sixty nine point eight five लगभग सत्तर, एंड थर्ड टारगेट अस्सी रुपये के लेवल पे। और अगर यहाँ से बाउंस बैक देती है सत्तर रुपये का फर्स्ट टारगेट, अस्सी रुपये का सेकंड टारगेट। और अगर देखो अगर डायरेक्ट यहाँ से यहाँ तक चली जाती है सेवेंटी प्लस क्रॉस कर देती है तो डोंट वरी गाइज, मैं इसके ऊपर भी लेवल्स आप लोगों के लिए बना दूंगा, अपडेटेड वीडियो इसकी तरह बना दूंगा, डोंट वरी अबाउट इट. तो गाइज एक स्क्रीनशॉट ले लेना, सिर्फ इसको छोड़ के 54.85 ये मैं इरेज कर देता हूँ क्योंकि ये करंट मार्केट प्राइस है, आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे।
तो guys that's it for this video. अगले वीडियो में मिलते हैं गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और गाइस अगर आप लोगों के मन में कोई भी डाउट या क्वेरी रहती है स्टॉक मार्केट या किसी भी स्टॉक से रिलेटेड, तो गाइस कमेंट सेक्शन तो है ही है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, या तो फिर मेरे Instagram का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाके वहाँ पर ही मुझे डीएम कर सकते हो for an one on one conversation. Thanks again for watching guys, bye guys and stay safe.